हेलो उर्वन स्वागत आप सभी का एक वाफिस से जी डी सी टुटर के मिटसिन सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपलर मेडिसिन बीटा डीन सल्यूशन के बारे में जी हैं बीटा डीन सल्यूशन आपके जब स्किन पे चोट लग जाती है छिल जाता है स्क्राम करने का तरीका यानि कि में जो आप एक्षन क्या है क्या इसका साइड इफेट से लगाने का क्या सही तरीका मतलब इस सल्यूशन की हम संपोड जानकारी देने वाले हैं पूरे वीडियों बने रहे हैं ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस्न होने पाए ध्यान रख वॉल्लिम के अमाउंट में इसमें मिला होगा विन मेडिकेर प्राइबिट लिम्टे द्वारा बनाया जाता है और इसे 30 डिगरी के बिलोग स्टोर करते हैं प्राइस की बात कर ले तो 100 ml के बॉटल की कीमत 115-120 के आसपास होती है डियर बात करेंगे इसके यूजस के जी होता है एक तरह से antiseptic antimicrobial हमारा solution होगा जो कि अलग प्रकार के हर प्रकार के जो वोंड infection हो गया चील गया कट गया है यह घाव लग गया रगल खा गया वह सारी चीजों को टीट करने के लिए होता है में लिए करता क्या है कि जो microbes होते है यानि कि वहां पे जो हमारा चील ग है में लिए आपका एक तरह से antiseptic की तरव माना जाता है जो कि skin पर अपलाई किया जाता है और जो हमारा skin या तो infect हो चुगा या infect होने वाला है उससे इसको रोकने का काम करता है में लिए क्या करता है स्लोली आइडीन को release करता है जिससे हमारी जो infection होते हैं वो हमारे रूक जाते हैं किल हो जाते हैं और हमारा जो चोट है घाओ है वो infection है वो ठीक हो जाता है बात करेंगे इसके यूज के direction की तो में लिए इसका यूज का direction अपने doctor के हिसाब से ही होना चाहिए में लिए आपको इसको जब भी यूज करना है तो cotton swab वगरा से आपको apply करना होता है बा application side reaction जहां पर आप लगाते हो कभी कभी आपको क्या burning sensation हो सकता है इचिंग हो सकती है redness की शमस्या हो सकती है sodium sodium ये था आपका betadene solution जी हां एक ऐसा liquid एक ऐसा solution जो की चोट लगने घाव लगने छिल जाने और अलग प्रकार की जो भी wound के दौरा infection होता है उसको treat करने के लिए ये इस्तिमाल किया जाता है और इसका असर भी देखने हो मिलता है इस solution की जानकारी कैसी लगी इसके साथ betadene गारगल की जानकारी देखनी है तो description में playlist की link डली हुई है वहाँ पे भी जरूर देखीगा चली मिलते हैं किसे अगले वीडियो में किसे अगले टॉपिक के साथ तब तक के लिए thank you so much dear all the very best